हेलो स्टूडेंट एंड पेरेंट्स, तो आप सभी राउंड वन की काउंसलिंग, उत्तर प्रदेश की राउंड टू की काउंसलिंग, UP Ayush की काउंसलिंग कर चुके हैं। आ, करीब 9000 के आसपास बच्चे थे जिन्होंने अभी तक पार्टिसिपेट किया हुआ है उत्तर प्रदेश के अंदर। अब बात आती है कि सर कौन-कौन से कॉलेज में सीट्स वैकेंट है, और भाई मॉपअप राउंड आ चुका है, राउंड थर्ड का शेड्यूल आ गया है। आज है चार तारीख, दो दिन Registration के हैं। अगर अभी तक किसी ने Registration नहीं किया हुआ है तो UP Ayush counselling dot U P S D C dot G O V dot in पर वो जाकर रजिस्टर कर सकता है। चार और पांच दो दिन का समय है रजिस्टर करने के लिए। और न्यू कैंडिडेट अगर हो तो आपको नया Registration करके सिक्योरिटी अमाउंट पे करना रहेगा। अगर ऑलरेडी रजिस्टर्ड हो और नॉट अलॉटेड हो तो आपको Choice Filling करना कंपलसरी है और आपको न्यू अलॉटमेंट निकल आएगी। बहुत सारे बच्चे ये भी पूछ रहे हैं कि सर हमको राउंड वन में मिला था, राउंड टू में मिला था। तो इस पे एक लाइन बड़ी प्यारी सी लिखी हुई है, वो मैं आपको बता दूं। प्रथम चक्र एवं द्वितीय चक्र में प्रवेशित अभ्यर्थी पुनरावंटन के लिए तृतीय चक्र में Choice Filling करके प्रतिभाग कर सकते हैं। तो it's mean कि अगर आपको राउंड वन या राउंड टू में किसी में भी अलॉटमेंट मिली हो तो बड़ा इजी वे से आप अपनी फ्रेश Choice Filling कर, करके आपको न्यू अलॉटमेंट मिल सकती है। बशर्ते ये एक नियम है, इसको हम अच्छे से और ब्रीफ करना चाहेंगे। जब आप Choice Filling करें तो ऑलरेडी अलॉटेड इंस्टीट्यूट को Choice Filling प्रेफरेंस लिस्ट में नहीं डालें, अदरवाइज आपको री अलॉट हो जाएगा। और अगर री अलॉट होता है तो री अलॉट के केस में आपको वापस से सेम प्रक्रिया करनी पड़ेगी। और अगर आपको कोई नया कॉलेज अलॉट हो जाता है तो आप पुराने कॉलेज में जाएंगे, डॉक्यूमेंट्स लेंगे, फीस लेंगे और नए अलॉटेड इंस्टीट्यूट पर रिपोर्ट करेंगे। अगर आप नहीं रिपोर्ट करते हैं न्यू अलॉटेड इंस्टीट्यूट पर तो पुराना कॉलेज भी चला जाएगा और नया भी चला जाएगा। अब बात आती है कि भाई अगर हम पार्टिसिपेट करते हैं और हम फिर Choice Filling करेंगे। Choice Filling से पहले एक बड़ी इंपॉर्टेंट एक्टिविटी होती है। बहुत सारे रिजेक्टेड कैंडिडेट भी रहे होंगे राउंड टू की काउंसलिंग में या राउंड वन की काउंसलिंग में, या ऐसे कैंडिडेट होंगे जिनका डॉक्यूमेंटेशन वाला पार्ट पेंडिंग था। तो भाई वो पांच और छह को दो दिन का समय है, आप इस पे अपना डॉक्यूमेंटेशन कंप्लीट करा सकते हैं, री अपलोड करके वेरीफाई करा सकते हैं। कुछ प्रॉब्लम आ रही है आप हमारी टीम से कंसल्ट करके हम आपको डॉक्यूमेंट्स आपके वेरीफाई करने का तरीका बता देंगे कि कैसे ईमेल करना है, किस फॉर्मेट में करना है। तो आप उसके लिए एकदम हेल्पलाइन नंबर डिस्क्रिप्शन पर है, आप रीच आउट कर सकते हैं, कोई भी संकोच मत करना। सात को दो बजे ये बोल रहे हैं मेरिट लिस्ट आ जाएगी, मैं मान के चलता हूं सेवंथ नवंबर को अगर ये शाम तक भी मेरिट लिस्ट दे देते हैं तो वेल एंड गुड है। और उसके बाद आ जाती है बड़ी important step, that is choice filling, जिसको हम बोलते हैं वरीयता विकल्प भाई हिंदी में। तो Choice Filling बड़ी इंपॉर्टेंट है, लॉक करना उससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप लॉक नहीं करेंगे तो नॉट पार्टिसिपेटेड कंसीडर होते हैं।
आप उस पर जब लॉक करेंगे तो लॉक करने का एक ही दिन का समय है 9 तारीख का। फिर 11 और 12 दो दिन नोडल सेंटर पर आपको रिपोर्टिंग करनी रहेगी अगर आपको फ्रेश अलॉटमेंट आती है तो। फिर उसके बाद में 11 12 के बाद 11 से 14 के बीच में पहले नोडल सेंटर और फिर कॉलेज में आप रिपोर्ट कर सकते हैं। तो ये है कंप्लीट शेड्यूल, साइट पर दिख भी रहा होगा और ये ऑलरेडी इनकी वेबसाइट पर अवेलेबल है। तो वीडियो आज के यहीं तक, और इसी तरीके से वीडियोज पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए। और ये लास्ट चांस है बीएमएस एडमिशन का, तो आप टीम को रीच आउट करें और जो भी बेस्ट पॉसिबिलिटीज हैं अलॉटेड मतलब कॉलेजेस की, आप उनको रीच आउट करें, आप वहां पर उनको फिल कर सकते हैं। चॉइस फिलिंग प्रेफरेंस में क्या-क्या डालना है, कौन-कौन से कॉलेजेस रखने हैं, इस पे एक अलग से हम डेडिकेटेड वीडियो बनाएंगे। तो जुड़े रहें हमारे चैनल के साथ और बहुत ही जल्द आपको और भी कुछ क्लिनिकल एक्सपोजर वाली वीडियोज भी मिलेंगे after the completion of choice filling at counselling at all. तो जैसे ही काउंसलिंग खत्म होती है भैया, प्योर आयुर्वेदा मतलब डॉक्टर वाले पॉडकास्ट एकदम भयंकर लेवल पे मिलेंगे। ठीक है, बाय बाय।